हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज के वीडियो में हम टू बाई टू Matrices का इनवर्स निकालना सीखेंगे, और वो भी कैसे, यूजिंग elementary row operations. ठीक है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे class eleventh C B S sorry class twelve C B S E की जो एन सी आर टी ना, उसके दो क्वेश्चंस की मदद ले रहा हूँ। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर के दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह और बारह। अगर किसी कोई अदर बोर्ड का स्टूडेंट है उसको ये समझना है, वो भी समझ सकता है एलिमेंट्री ऑपरेशन से हम आ, कैसे इनवर्स निकालते हैं। बस ये है कि उनकी बुक में भी ये दो क्वेश्चन मिलेंगे कहीं ना कहीं, लेकिन मिल ज़रूर जाएंगे। आप इसको एज ए ऐसा समझो कि कंसेप्ट कैसे समझे, है ना, इस तरीके से आप वीडियो देखो। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह और बारह, ये दो, ये दो क्यों? क्योंकि एक का इनवर्स हम निकाल लेंगे, ठीक है, इसका पॉसिबल है, इसका नहीं है, ये इन्वर्टिबल है और ये इन्वर्टिबल नहीं है। तब इन्वर्टिबल है या नहीं है, आगे क्या प्रॉब्लम आती है, वो दोनों वेराइटी इस इन दोनों क्वेश्चन से अपनी कवर हो जाएगी। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। इसमें जो मैट्रिक्स बोली है वो है टू माइनस सिक्स वन और माइनस टू। ठीक है, तो इसका हम इनवर्स निकालना सीखते हैं। इसकी साइज़ क्या है, टू बाई टू। तो इसको मैं ए बोल देता हूँ, और रो ऑपरेशन से ही हम सीखेंगे। कॉलम भी लगा सकते हैं, लेकिन कॉलम लगाना थोड़ा सा हमें आ, मतलब थोड़ा अलग टाइप से सोचना पड़ता है, लेकिन रो सीख जाओगे तो कॉलम भी सीख लोगे। अगर क्वेश्चन आ ही जाता है कि कॉलम से करो, तब हम कॉलम से भी कर देंगे। पहले रो का जो कंसेप्ट है वो क्लियर क्लियर समझ लो अच्छे से। ए ये हमने मान लिया, तो जब भी हम row operations लगाते हैं तब हमेशा हम ऐसे लिखते हैं A equal to I A. जब कॉलम ऑपरेशंस लगाने हो तब आई और ए इनका हम ऐसे ऑर्डर बदल देते हैं, फिर वो ए आई लिखना पड़ता है उस केस में। अभी क्या लिखेंगे, A equal to A I A, है ना, A equal to I A मैंने ऐसे लिखा। यहाँ पे जो आई है ये क्या है, आई आई एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जिसको हम यूनिट मैट्रिक्स भी बोलते हैं, हिंदी में तत्समक आव्यूह या फिर इकाई आव्यूह भी इनको बोलते हैं। तो ये आई किस ऑर्डर की होगी, यहाँ पे अपना जो क्वेश्चन है वो दो बाई दो का चल रहा है, तो यहाँ पे जो आई है वो भी दो बाई दो की मैट्रिक्स होगी। तो दो बाई दो साइज़ की कैसे बनाएंगे हम, ऐसे बनाएंगे वन जीरो जीरो वन। ठीक है, अगर अपना क्वेश्चन तीन बाई तीन मैट्रिक्स का होता तो फिर हमें तीन बाई तीन का लेना पड़ता। सेल्फ अंडरस्टूड है, आई हम अपने अनुसार क्वेश्चन के अनुसार एडजस्ट कर लेते हैं। ठीक है, A equal to I A यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर किस देखो ये जो row operations होते हैं ना, elementary row operations, वो हमेशा लेफ्ट मतलब लेफ्ट मैट्रिक्स पे लगती है, लेफ्ट साइड वाले मैट्रिक्स में। लेफ्ट साइड मतलब ऐसा मत समझना है कि एल एच एस पे लगेगा, ऐसा नहीं। एल एच एस में अगर दो तीन मैट्रिक्स है तो उसमें जो सबसे लेफ्ट है ना उस पर लगेगी। आर एच एस में अगर दो तीन मैट्रिक्स है तो जो सबसे लेफ्ट है ना उस पर लगेगी। तो यहाँ पर रो ऑपरेशन की बात कर रहा हूँ, कॉलम ऑपरेशन में यहाँ पे बदल जाता है, फिर राइट साइड वाला आ जाता है। यहाँ पे एल एच एस में एक ही मैट्रिक्स है ए, तो यही अपने लिए लेफ्ट है, यही अपने लिए राइट है, तो रो ऑपरेशन इसी पे हम लगाएंगे। आर एच एस में दो मैट्रिक्स है आई और ए मल्टीप्लाई हो रही है, तो row operations लेफ्ट साइड वाले पे लगेगा, तो किस पे लगेगा, row operations इस पे लगेंगे। ठीक है, तो ये डिसाइड हो गया कि हम A equal to I A ऐसे बनाएंगे और उसके बाद में सोल्व करेंगे। अब उसके बाद में अगली चीज़, row operations होते क्या क्या है वो भी समझ लेते हैं। एक तो ये है रो है तो रो में ही चेंज करेंगे, आर आई, किसी भी रो को आप दूसरी किसी रो के साथ इंटरचेंज कर सकते हो, मतलब उनकी है ना जगह ही बदल दो, पहली रो को दूसरी में और दूसरी रो को पहली में, ऐसे चेंज कर सकते हो, दूसरी को तीसरी में, तीसरी को दूसरी में, होनी चाहिए इतनी रोज़। ठीक है, तो ये हुआ। और दूसरा ऑपरेशन, तीन ऑपरेशन टोटल, ये पहला हो गया। दूसरा ऑपरेशन ये है, आर आई को आप के इंटू are आई लिख सकते हो, यहाँ पे जो के है वो जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, आप किसी भी रो को आप किसी दो या तीन या चार या माइनस एक माइनस दो किसे मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हो, सब चलता है, बस जीरो नहीं होना चाहिए, नहीं जीरो होगा तो सब कुछ एलिमेंट जीरो जाएंगे फिर। तीसरा ऑपरेशन ये है कि आर आई को, किसी रो को आप R I plus minus K into R J इस तरह मॉडिफाई करके रिप्लेस कर सकते हो। यहाँ पर भी जो के है वो जीरो मत लेना। ठीक है, ये सारे काम आप कर सकते हो। इसके बाद में अब ऐसे काम करेंगे करेंगे, लेकिन इनवर्स वाली चीज़ कहाँ से आ गई यार, यहाँ पर क्या वर्ड ले रखा है देखो इनवर्स, ये इनवर्स कैसे पता चलेगा कि हाँ अब इनवर्स आ गया। तो उसके लिए मैं एक और चीज़ कंसेप्ट क्लियर कर देता हूँ। देखो भाई, हमें ये पता है कि A B equal to B A equal to अगर आई आ जाता है तो बी को हम ए का इनवर्स बोलेंगे और ए को बी का इनवर्स बोलेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो बी है वो बी क्या है, ए का इनवर्स, ए का इनवर्स है, मतलब बी बराबर ए इनवर्स। तो अगर हम इस इक्वेशन को A equal to I A इसको मॉडिफाई करते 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 अगर हम A B equal to I या फिर B A equal to I ऐसा बना देते हैं तो हम ये प्रूव कर देंगे कि हाँ भाई ए के बगल में जो बैठा ना वो क्या है, ए का इनवर्स है। कैसे करेंगे, यहाँ पे देखो ये अकेला है और यहाँ पे दो मैट्रिक्स है आई ए, तो ये बात तो निश्चित है कि ये जो दो मैट्रिक्स वाला ना आई ए वो या तो ए बी बनेगा या बी ए बनेगा मॉडिफाई होने के बाद में। अभी बीच में बहुत सारा मॉडिफिकेशन लगाएंगे, ऐसा नहीं हवा में बन जाएगा, नहीं। तो ये जो आई ए है ना ये या तो ए बी बनेगा ये बी ए बनेगा। इसमें ए है दाईं तरफ आई ए, इसमें है ए है दाईं तरफ, तो ये है। इस बार ये आई है ना, आई ए, ये मॉडिफाई होता होता क्या बन जाएगा, बी ए बन जाएगा। ठीक है, ये तो हुई आर एच एस की बात। इधर क्या एल एच एस में ए अकेला है, ये अकेला नहीं है, लेकिन ये अकेला है। तो ये जो आई है ना, आई, ये मॉडिफाई होके क्या बन जाएगा, आई बन जाएगा। ठीक है, तो ये अपना टारगेट है। अब क्या करते हैं हम, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, टारगेट सेट कर लेते हैं। कैसे, हमें ये इक्वल लाना है, ये I equal to, इसको मैं इधर लिख देता हूँ, इसको इधर लिख देता हूँ, आई बराबर क्या है, बी ए, बी ए ये लाना है। यहाँ पे आई का मतलब क्या है, वही one zero zero one, one zero zero one. इसको दस मत समझना, ये थोड़ा दूर दूर है, मैं थोड़ा थोड़ा करीब लिख दिया मैंने वन, फिर बीच में स्पेस है, फिर जीरो, ये मतलब मैट्रिक्स है, है ना। ये बी ए, बी की जगह भी कुछ ना कुछ, बी की जगह ऐसे जगह बना देता हूँ और ए की जगह ए। तो अब देखो ये अपना टारगेट सेट है। कैसे कैसे समझा, बहुत सारी चीज़ें हैं ना एक साथ, कई सारी चीज़ों भी ध्यान देना पड़ता है। हम अगर इसको मॉडिफाई करते करते, ये A equal to I A है, हमने क्या लिखा है, A equal to I A, हम रो ऑपरेशन लगा के ए को मॉडिफाई करेंगे, ये जो एरो लगा है मतलब मॉडिफाई इसको करना है, और आई ए में से आई को मॉडिफाई करेंगे। तो ए को मॉडिफाई करते करते तो क्या बना दें, आई बना दें। तो आई मॉडिफाई होते होते क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा। ठीक है, कैसे वो चालू काम चालू करते हैं। सबसे पहले इसको मैं दोबारा लिख लेता हूँ, A equal to I A, A equal to I A. तो ए को फैला लेता हूँ, इस ए को फैला लेता हूँ। ए मतलब अपना क्वेश्चन है ये, दो माइनस छः एक और माइनस दो, दो माइनस छः एक और माइनस दो। इसको मॉडिफाई करना है, एक इसको मॉडिफाई करना है, इक्वल टू आई, आई को फैला लेता हूँ, क्या वन जीरो जीरो वन। ए को मॉडिफाई करना है क्या, नहीं करना है, ए की जगह तो ए आ जाएगा, तो ए को फिर मैं यहाँ पे ए की वैल्यू भी क्यों रखूँ, ए का नाम रख देता हूँ बस ए। ठीक है, अब ऑपरेशंस लगाते हैं, कैसे लगाएं ऑपरेशंस। देखो यहाँ पर ऐसा समझो पहले, जब हम ये बनाते हैं ना, अपना टारगेट क्या है, किसको क्या बनाना, अपना टारगेट ये है, ये जो ए है, ये ये वाला, इसको मॉडिफाई करते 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 ये बना देना, ये वाला आई। इसकी टेंशन मत लो कि इसको कैसे मॉडिफाई करना है, इसकी टेंशन मत लो, ये तो अपने आप हो जाएगा। जो काम हम इधर करेंगे वो बैलेंस होके इधर भी तो करना पड़ेगा। तो इसको आप आई बनाने का टारगेट रखो, ये वन जीरो जीरो वन, तो उस टाइम साइमल्टेनियसली ये जो चीज़ है ना वो मॉडिफाई होके ये बन जाएगी यहाँ वाली। कैसे, देखो वन जीरो जीरो वन, सबसे पहले ये जीरो बना लो, या फिर सबसे पहले यार इस ये वन बना लो आप, ये वन यहाँ पे वन होना चाहिए, ये वन अपना तो, अपना वन तो यहाँ पर है। तो या तो आप इस पूरी रो को, रो ऑपरेशन लगा रहा हूँ मैं, कॉलम नहीं लगा रहा, यहाँ पे क्या है रो ऑपरेशंस, रो ऑपरेशन समझ लो, कॉलम समझ आओगे। ठीक है, ये रो है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे वन बनाना है, अपना टारगेट है यहाँ पे वन आ जाए। तो यहाँ पे वन कैसे बनाऊँ, या तो मैं इस पूरी रो को ही उठा के यहाँ पे चिपका दूँ तो ये वन, ये वाला वन ऊपर आ जाएगा, या फिर इस दो में से ये एक बार माइनस कर दूँ, है ना, ऐसा भी कर सकता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सीधा सा कोई कैलकुलेशन नहीं करना चाह रहा, मैं बस इंटरचेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं ये कौन सी रो है, are to, ये कौन सी रो है, आर वन. तो मैं are to और आर वन को क्या कर देता हूँ, इंटरचेंज कर देता हूँ। तो मेरे को यहाँ पे लिखना पड़ेगा, डिक्लेयर करना पड़ेगा, ऐसे लिख के चलना पड़ेगा। हाँ, तो ये एक और माइनस, तो ये पूरी रो ही उठ के वहाँ पे चली जाएगी और वो रो उठ के यहाँ आ जाएगी। तो वन माइनस टू ऊपर आ गया और टू माइनस सिक्स नीचे आ गया, इक्वल टू ये जीरो वन ऊपर और ये वन जीरो नीचे, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय ए। इस ए को चेंज नहीं करेंगे क्योंकि मैंने बोला row operations लेफ्ट साइड वाले पे लगता है, तो इस लेफ्ट साइड वाले पे ही लगाएंगे और जो काम हमने एल एच एस में किया वही काम आर एच एस में करेंगे लेफ्ट साइड वाले पे, तो वो मैंने कर दिया है ना। इधर भी आर वन और are to को मैंने ऊपर नीचे कर दिया है, ठीक। अब हम अगला काम करते हैं, ये वाला वन तैयार। अब हमें ये जीरो बना लेना चाहिए जितना जल्दी हो सके उतना। ये ये जीरो चाहिए हमें, तो यार ये जीरो कैसे मिलेगा, यहाँ पे तो दो है, तो मैं क्या करूँगा, इस एक को डबल करके, मतलब इसको दो से गुणा करके इसमें इसमें माइनस कर दूंगा। तो ऐसा तो है नहीं कि ये अकेला यही एलिमेंट माइनस होगा, ये पूरी रो है ना, ये पूरी रो, ये पूरी की पूरी डबल होगी, इसमें से माइनस होगी। तो फिर मेरे को क्या लिखना पड़ेगा, अब ऑपरेशन तो ये तीन ही है, एक दो तीन, इनमें से कौन सा लगाना पड़ेगा। तो देखो मैं इसको ज़ीरो बनाने के लिए इस आर वन की मदद ले रहा हूँ, है ना, are to को ज़ीरो बनाने के लिए मैं आर वन की मदद ले रहा हूँ। तो मेरे को ऐसा ऑपरेशन लगाना पड़ेगा जो कि एक से ज़्यादा रोज़ को कवर करता हूँ। तो इंटरचेंज तो कर नहीं रहा मैं, ये भी आई है, ये भी आई है, ये तो अकेला अपने आप में समाप्त हो गया, नहीं, हम ये वाला लगाएंगे। इसमें देखो आर आई है ना, तो उसको आर आई को हम आर जे के साथ में कुछ ना कुछ कैलकुलेशन करते हैं, वही हम यहाँ पे करना चाह रहे हैं। Are to को आर वन में से डबल करके ऐसे माइनस कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, कौन सा ऑपरेशन लगाना चाहिए मेरे को, ये देखो आ, इसको यहाँ पे जीरो बनाना है मेरे को, दो, तो डबल करके माइनस, तो ये कौन सी रो में, दूसरी रो में है ना ये, तो ये are to आ जाएगा यहाँ पर। Are to को क्या लिखूँगा मैं, are to minus, हाँ ये बात ध्यान रखना कि यहाँ पे जैसे ये है आर आई है ना, ये आर आई है तो ये भी आर आई होना चाहिए सेम टू सेम। तो यहाँ पर क्या ये are to होना तो ये भी are to होना चाहिए, are to minus, यहाँ पर फिर क्या आएगा, इसका डबल माइनस करना है तो दो गुणा आर वन, ऐसे नहीं एक माइनस करेंगे, नहीं, पूरी रो की रो ही माइनस होगी। तो अब क्या बनेगा नया, क्या बनेगा देखो, आ, किसको चेंज नहीं किया हमने, आर वन को चेंज नहीं किया, तो एल एच एस में और आर एच एस में जो आर वन है उसको सेम टू सेम वापस लिख दूँ, ये one minus two, one minus two, ये जीरो वन जीरो वन। हाँ भाई, are to, are to का एलिमेंट कौन है, ये दो, इस दो में से इसका दुगना माइनस होगा, तो दो में से इसका दुगना माइनस होगा तो आंसर क्या आएगा, जीरो। वो जीरो मैं यहाँ लिखूँगा, है ना, सोल्व करके, सोल्व करके यहाँ पे लिखना वापस are to के जगह, are to की जगह ये आ जाएगा, है ना, तो इसका जो आंसर है वो are to की जगह ही तो आएगा, ये जीरो। अब देखो ये माइनस सिक्स है, तो माइनस सिक्स है दूसरी रो वाला ये, तो यह ये आ गया minus six minus two into R one, R one का ये एलिमेंट माइनस दो, माइनस छः के लिए माइनस दो आएगा, तो माइनस छः माइनस टू इंटू माइनस दो, सोल्व करेंगे तो ये कितना हो गया, माइनस छः माइनस माइनस प्लस का चार हो गया, ये कैलकुलेशन हो गई। यहाँ पे माइनस सिक्स प्लस चार कितना आ गया, माइनस दो, माइनस दो आ गया। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इसको ख़त्म, इधर भी, हाँ इधर भी चेंज करना पड़ेगा ना बैलेंस। कैसे, are to, are to का एलिमेंट क्या है, वन, ये वन, इस वन में से इसका दुगना माइनस करेंगे तो वन माइनस जीरो वन ही आ जाएगा, क्योंकि जीरो का दुगना जीरो ही होता है। फिर यहाँ पर क्या आएगा, देखो ये जीरो है, इस जीरो में से इस एक का दुगना माइनस करेंगे, इस एक का दुगना क्या हो गया, माइनस दो, सॉरी दो, तो जीरो माइनस दो, तो यहाँ पे माइनस दो आ जाएगा। ऐसे हो गया चेंज। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब अपना टारगेट क्या है, देखो हमने क्या क्या अचीव कर लिया, यहाँ पे वन बना लिया, यहाँ पे जीरो बना लिया, वन और जीरो तो बन चुका। अब यहाँ पे वन बन जाए तो मज़ा आ जाए। यहाँ पर वन कैसे बनाएंगे, यहाँ पर वन बन चुका कि यहाँ पे माइनस दो है यार, यहाँ पे वन कैसे बनाएंगे, या तो मैं इससे कुछ करूँ तो इससे तो कुछ कर नहीं सकता, तो एक काम करते हैं ना, ये प्रॉपर्टी कब काम में लेंगे, ये आर आई को आप किसी भी नंबर से गुणा कर सकते हो, तो यहाँ पे क्या माइनस दो गुणा कर सकते हो तो डिवाइड भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो आर माइनस टू है ना, ये माइनस टू हम चाहते हैं यहाँ पे क्या है, एक आए, तो मेरे को इस are to को, इस are to को आ, किससे गुणा करूँ, इसको मैं माइनस दो का डिवाइड कर देता हूँ, R divide by minus two कर देता हूँ मैं, ठीक है, R two divide by minus two, ये काम कर रहा हूँ मैं। यही क्यों किया, अब ये भी तो समझना ज़रूरी है ना यार। देखो फिर से मैं बता देता हूँ, ये जीरो है, ये माइनस टू है, इस पूरे नंबर को ही, इस पूरे रो को ही अगर आप माइनस दो से डिवाइड कर दोगे तो जीरो बटा माइनस दो तो जीरो आ जाएगा, लेकिन माइनस दो बटा माइनस दो एक बन जाएगा ना, यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो वो एक हम यहाँ पर ये चाहते हैं, इसलिए मैं इसको एक बनाना चाह रहा हूँ इसको। तो क्या होगा, ये लगा देते हैं पहली रो, देखो ये are to are to है तो पहली रो में तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, तो पहली रो तो same to same one minus two, इधर भी जीरो वन और ए।
ये are to का क्या बनेगा, <clears throat> zero का divide by minus two zero, minus two divide by minus two वो वन, इधर one divide by minus two minus एक बटा दो और minus two divide by minus two one, ये बन गया। तो अब हमने ये भी अचीव कर लिया वन जीरो वन, ये तीनों आ गए वन जीरो वन, है ना, वन जीरो वन। अब ये जीरो बन जाए, ये जीरो कैसे बनेगा, देखो ये जीरो कैसे बनेगा। मैं एक काम करता हूँ, इस रो, क्योंकि एक, इस रो का है ना, मतलब इसी पूरी रो को मैं इसमें से डबल करके जोड़ देता हूँ दुगना, फिर क्या होगा कि ये वन है ना, वन का डबल दो हो जाएगा, दो इसमें जुड़ जाएगा, तो ये माइनस दो और नया जुड़ने वाला दो प्लस का, तो कट के जीरो बन जाएगा, ये जीरो बन जाएगा। तो क्या ऑपरेशन लगाऊं, किसको चेंज करना है, पहली वाली रो को, तो आर वन को चेंज कर देंगे। कैसे, R one plus R two का डबल, ठीक है। तो क्या बनेगा, एक प्लस जीरो का डबल, जीरो का डबल जीरो ही होता है, इसमें जुड़ जाएगा तो एक ही रहेगा। फिर माइनस दो प्लस एक का डबल, एक का डबल दो, ये माइनस दो और ये प्लस दो, जीरो बन जाएगा। नीचे वाले को चेंज किया नहीं तो जीरो वन, इधर भी नीचे वाले को चेंज किया नहीं तो माइनस एक बटा दो और ये क्या है एक, तो एक, इधर ए। यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, R one, R one plus two R two, ये जो जीरो है ना जीरो, this plus इसका डबल, इसका डबल कितना, तो माइनस हाफ है, इसका डबल करूँगा तो दो से दो कट जाएगा, माइनस एक बच जाएगा, माइनस एक और जीरो मिलकर माइनस एक बना लेंगे, ये वन है। अब यहाँ वाला ये वन, ये कैसे मॉडिफाई होगा, ये जो वन है वो यहाँ पे आएगा one plus twice of R two, मतलब ये वाला वन, तो one plus two into one, one plus two three आ जाएगा यहाँ पर, ऐसे बना। देखो ये वन जीरो जीरो वन, ये क्या बन गया, आई बन गया बराबर, ये matrix minus one three minus एक बटा दो वन और ये ए आ गया, ठीक है। तो देखो ये ऐसी कुछ शक्ल बनेगी इसकी, A equal to B A, है कि नहीं, ए इक्वल टू बी है। तो ये जो बी है ना बी, ये बी क्या होता है, ए इनवर्स होता है, बी क्या होता है, ए इनवर्स। तो ये ए इनवर्स हो गया, बी की जगह कौन बैठा है, ये मैट्रिक्स बैठी है, तो क्या हो गया माइनस एक तीन माइनस हाफ और एक, ये इसका क्या हो गया, इनवर्स हो गया। तो ए का इनवर्स, ए क्या चीज़ था, ए था अपना ये क्वेश्चन था ना ए का, टू माइनस सिक्स और वन माइनस टू, तो इसका इनवर्स हो गया ये, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ना तो आंसर कितना आएगा, आई आएगा। तो ए का इनवर्स ऐसे हमने पता कर लिया और ऑपरेशंस द्वारा। अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, उसमें इनवर्स पॉसिबल नहीं है तो हम कैसे पता करेंगे, हमें कहाँ हिंट मिलेगा, इसलिए इसको कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारह का लिख लेता हूँ मैं। इसमें बोला है कि six minus three minus two and one, ये मैट्रिक्स है। तो हम काम चालू करते हैं, इसको मैं ए बोल देता हूँ, तो A equal to I A, क्योंकि मैं लगाऊंगा elementary row operations, ठीक है, elementary row operations लगाऊंगा। तो वैसे कॉलम भी लगा सकता हूँ, कॉलम लगाऊंगा तो फटाफट हो जाएगा, लेकिन रो से करके देखते हैं। एक बार रो पर पूरी कमांड बनाते हैं। ए इक्वल टू आई है, तो रो किस पे लगता है, लेफ्ट वाले पे, इस पे, इधर तो ये अकेला ही है तो इस पे लगेगा ए पर। तो ए को मैं लिख लेता हूँ, जिस चीज़ को मैंने गोला बनाया ना, मतलब उस पर लगाऊंगा तो उसको पूरा फैला के लिखूँ। इसको लिख लेता हूँ six minus three minus two and one. अब इक्वल टू आई, आई का क्या बन गया, आई का आ जाएगा one zero zero one into A, ठीक है। अब अपना टारगेट क्या है, ए का हमें इनवर्स चाहिए, तो देखो ए बी बराबर आई ऐसा बन जाए, मतलब आई बराबर बी है, आई मतलब क्या, one zero zero one, B into A, ये अपना टारगेट है। तो हम चाहते हैं कि जो एल एच एस है ना, six minus three minus two one, ये वन जीरो जीरो वन जैसा बन जाए। तो सबसे पहले ये वन बनाओ, ये वन कैसे बनाए, तो <coughs> एक काम करता हूँ मैं, वन कैसे बनाया जाए, वन जीरो, अगर ये वन बन जाए तो ठीक, नहीं तो ये जीरो बना लो, है ना। वो वन बनाना तो क्या है कि इसको मैं छः से डिवाइड कर दूंगा, छः से डिवाइड करूँगा तो फिर ये यहाँ पे वन बन जाएगा। लेकिन वन या जीरो ये इन दोनों की सेम प्रायोरिटी होती है, आप चाहो जो बना लो, वन बना लो या जीरो बना लो, ठीक है। तो यहाँ पे वन बना लो या फिर जीरो बना लो, या फिर यहाँ पे वन बना लो या जीरो बना लो, सब चलता है, ठीक है, एवरीथिंग is okay. बस बाद में हम इंटरचेंज कर देंगे, मान लो यहाँ पे जीरो बन गया ना, लेकिन जीरो तो नीचे बनना चाहिए था, तो हम उस जीरो को नीचे ले आएंगे, है ना। तो ऐसा कुछ कर लेते हैं, मतलब क्योंकि मैं, मेरा दिमाग ऐसे काम कर रहा है कि ये जो माइनस टू है ना, ये माइनस टू या फिर टू, टू की टेबल में छः आता है, तो मैं इसको तीन से गुणा करके उसमें जोड़ देता हूँ, तो दो तिया छः हो जाएगा, ये माइनस छः बन जाएगा, माइनस छः उस छः में जुड़ जाएगा तो जीरो बन जाएगा। ये मेरा अप्रोच है। वो जीरो बन जाएगा तो फिर वो उस, उस जीरो को मैं नीचे ले आऊँगा, ऐसे करने का तरीका है मेरा। तो ऐसे कर लेते हैं, चलो। तो इसको जीरो कैसे बनाऊँगा, छः को आ, इसका तीन गुना करके जोड़ना पड़ेगा, इसका करना पड़ेगा, मतलब पूरी रो का ही करना पड़ेगा। तो किसको चेंज करने का प्लान है मेरे को, सिक्स, सिक्स किस रो में है, इसमें पहली रो में है, तो क्या बन जाएगा, R one is replaced by R one plus R two का तीन गुना, थ्री are to. तो सबसे पहले इस छः को बदलूँगा, इस छः का क्या बन जाएगा, छः की जगह मतलब क्या लिखूँगा मैं, six plus three into R two, R two का एलिमेंट क्या है, माइनस टू, तो सिक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो आ जाएगा। तो सिक्स की जगह क्या रख दूंगा, जीरो रख दूंगा, माइनस थ्री भी बदलेगा, तो माइनस थ्री कैसे बदलेगा, आर वन तो minus three plus three times R two, R two मतलब ये वन, ये वन, तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है, माइनस थ्री प्लस थ्री तो क्या बन गया, जीरो बन गया। तो माइनस थ्री को मैं किससे रिप्लेस कर दूंगा, जीरो से। यहाँ पर भी जीरो आ जाएगा, यहाँ पर भी जीरो आ जाएगा। एक बार हमें लिखना तो पड़ेगा, अब पता तो चल गया यार दोनों ही जीरो आ गए तो पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन जब आप ये लगाओगे तो इसको भी तो चेंज करना पड़ेगा ना, इसको कर लेते हैं। वन, वन का क्या होगा, वन को रिप्लेस करूँगा मैं थ्री टाइम्स वन के नीचे कौन है, जीरो, जीरो, तो वन ही बन जाएगा वापस। ऐसे ही तो वन को वन से रिप्लेस कर दें, ऐसे ही इस जीरो को करना पड़ेगा, तो जीरो को zero plus three times R two, R two मतलब ये वन, इसको तो क्या बन जाएगा थ्री इंटू थ्री हो जाएगा ये, तो जीरो को थ्री से रिप्लेस कर दूंगा मैं। तो सारा सब कुछ ऑपरेशन लगा के फिर लिखता हूँ मैं। तो देखो आर वन को चेंज कर रहा हूँ यहाँ पे, जिसका नाम आता है, जिसका क्या हो, चेंज करना हो, आर वन को चेंज करना है तो ये चेंज होगा और ये चेंज होगा, नीचे वाले सेम टू सेम है, सेम टू सेम आ जाएंगे वापस। तो क्या बन जाएगा माइनस टू वन, नीचे वाला मैं लिख देता हूँ, पहले ही लिख देता हूँ जीरो वन इंटू ए, ठीक है। यहाँ पर क्या आएगा सिक्स माइनस थ्री का क्या बन जाएगा जीरो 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 जीरो, और अब ऊपर वाला इधर की तरफ क्या आएगा, इधर वन और जीरो था तो वन और थ्री बन जाएगा उसका, वन और थ्री, ऐसा हो गया। देखो दोस्तों अपना टारगेट था, अपना टारगेट ये था, मैं बार वो जो टारगेट है ना ये, ये वापस इधर लिख देता हूँ वन जीरो जीरो वन, इधर कुछ आ जाता और ये ऐसा बन जाता, ये टारगेट था। लेकिन इधर क्या हुआ, इधर अपनी मतलब क्वेश्चन ही ऐसा था कि यहाँ पे जीरो जीरो बन गया थोड़ी बहुत कैलकुलेशन करने के बाद। अपना टारगेट ये था कि वन जीरो या जीरो वन ऐसे आ जाए, तो अपना टारगेट ये था कि यार इसको जीरो बनाने का प्लान था ना, मतलब ये जीरो मैच कराने का था। इस जीरो के बगल में एक तो आना ही चाहिए था, लेकिन इस जीरो के बगल में क्या आ गया, जीरो आ गया। अब दुनिया की कोई सी भी ताकत इस जीरो को वापस वन नहीं बना सकती। इसको वन बनाने की कोशिश करेंगे तो फिर ये भी बदल जाएगा, ठीक है। तो ये जब जीरो आएगा तब ये भी जीरो आएगा। ऐसा नहीं होगा कि ये जीरो आएगा तो ये बन जाए वन बन जाएगा, या फिर ये वन बनेगा तो ये जीरो आ जाएगा, ऐसा कतई नहीं होगा, ठीक है। तो आप याद रख सकते हो कि जब भी कंप्लीट एक रो है ना, पूरी एक कंप्लीट रो, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, कंप्लीट रो के जो सारे एलिमेंट है ना वो क्या आ जाए जीरो, सारे एलिमेंट्स क्या बन जाए, जीरो बन जाए। कंप्लीट रो भी हो सकती है फिर कॉलम भी हो सकता है, अगर आप कॉलम ऑपरेशन लगा रहे हो तो। तो अगर सारे एलिमेंट जीरो आ जाए ना किसी एक कंप्लीट रो के, है ना, तो उस केस में हम बोलेंगे कि इसका इन्वर्स पॉसिबल नहीं है, इसका इन्वर्स पॉसिबल नहीं है। तो हम ऐसे बोलेंगे देयरफॉर ये जो ए है ना, कौन सी मैट्रिक्स जो क्वेश्चन में दे रखी है, six minus three minus two and one, ये ये मैट्रिक्स, ठीक है, ये बोल देंगे इज नॉट इन्वर्टिबल। ये व्युत्क्रमणीय आव्यूह नहीं है, ये अव्युत्क्रमणीय आव्यूह है, ठीक है, इन्वर्टिबल नहीं है ये। तो आई होप ये आपको समझ में आया है टू बाई टू Matrices से हम कैसे डील करते हैं, आसान रहता है। अब एक वीडियो में हम थ्री बाई थ्री Matrices तो जो, जो कि थोड़ा लेंदी होगा उसको कवर कर लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में ही कवर कर लेंगे थ्री बाई थ्री Matrices को, उनका इन्वर्स कैसे निकालते हैं बाय यूजिंग elementary operations, ये देखेंगे। तो मिलते हैं आगे, थैंक यू वेरी मच.